हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का M S S S C notes में। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं बढ़िया होंगे। तो चलिए हम आज की क्लास में आपसे डिस्कस करेंगे हिंदी के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि परीक्षाओं में बार-बार पूछे जा रहे हैं और जो भी नया पैटर्न बन रहा है प्रश्नों का, उसको हम अपने इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं अपने क्वेश्चंस को। और आप सबको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, हिंदी नवजीवन के संपादक कौन थे? तो देखिए, हिंदी नवजीवन के संपादक जो थे आपके गांधी जी थे। ये प्रश्न आपका आया हुआ है। अगला है, इनमें से कौन सा उपन्यास प्रेमचंद्र का नहीं है? तो नूरजहाँ, गोदान, गबन और निर्मला। इसमें से जो नूरजहाँ है ये आपके प्रेमचंद की रचना नहीं है। ठेठ हिंदी का ठाठ के लेखक कौन है? तो दोस्तों अगर ये प्रश्न आता है तो याद रखिए अयोध्या सिंह उपाध्याय, ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है, इनमें से शिव प्रसाद सिंह का उपन्यास कौन सा है? तो यहाँ पे नीला चांद, ये आपके शिव प्रसाद सिंह का क्या है? उपन्यास है। अगला है, अनामदास का पोथा किसका उपन्यास है? तो अनामदास का पोथा ये आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का उपन्यास है। हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है? तो पृथ्वीराज रासो को हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। कौन सी रचना आधुनिक काल का राम काव्य है? तो दोस्तों साकेत को आधुनिक काल का राम काव्य कहा जाता है। प्रेमचंद्र किस उपन्यास को कृषक जीवन का महाकाव्य कहते थे? तो यह आपका गोदान था। हिंदी गद्य का जन्मदाता किसको माना जाता है? तो हिंदी गद्य के जन्मदाता आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है। कालिदास की अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी अनुवाद किया था किसने? तो राजा लक्ष्मण सिंह ने कालिदास की जो रचना थी अभिज्ञान शाकुंतलम, इसका हिंदी में अनुवाद किया था। अगला प्रश्न है, वागजाल का संधि विच्छेद क्या होता है? तो दोस्तों वागजाल का संधि विच्छेद होता है वाग प्लस जाल। अत्यधिक, अत्यधिक में इसका संधि विच्छेद क्या होगा? तो होता है अति प्लस अधिक। अगला, निम्नलिखित में कौन सा विसर्ग संधि है? तो निरंतर, निरंतर जो है आपका ये क्या है? आपका विसर्ग संधि के अंतर्गत आता है। पुरस्कार में कौन सी संधि है? तो यहाँ पे आपका विसर्ग संधि यहाँ भी होगा। और कौन सा व्यंजन संधि है? ऑप्शन आपके सामने है। तो देखिए सदैव, मनोरथ, निर्गुण और सदाचार में जो सदाचार है आपका व्यंजन संधि है। अनाधिकृत शब्द का संधि विग्रह क्या होगा? तो अन प्लस अधिकृत जो होता है इसका सही संधि विच्छेद हो जाएगा। प्रत्यक्ष में कौन सी संधि होगी? तो प्रत्यक्ष में आपका यण संधि होती है। सन्मार्ग में कौन सी संधि है? तो ये आप में यहाँ पे व्यंजन संधि होता है। रामायण में कौन सी संधि है? तो यहाँ पे आपकी दीर्घ संधि होती है। भाई जितने हमने क्वेश्चन लिए हैं सारे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, इसलिए मैं आपका पूरा रिवीजन करा दे रहा हूँ। इत्यादि में कौन सी संधि है? तो यहाँ पे यण संधि होता है। पवित्र में कौन सी संधि है? ये सब प्रश्न पूछे गए हैं।
अयादि संधि। गणेश में कौन सी संधि है? तो यहाँ पे आपकी गुण संधि होती है। तो इस तरह से आप लोग इसको भी याद रखिएगा, गुण संधि से रिलेटेड। फिर देखिए समास, समास में क्या प्रश्न पूछा जा रहा है, जिस समास के दोनों पद अप्रधान होते हैं वहाँ पे कौन सा समास होता है? भाई अप्रधान, प्रधान की बात नहीं कर रहा है, अप्रधान जहाँ पे दोनों पद प्रधान होते हैं वहाँ पे आपका क्या होता है? वहाँ पे द्वंद्व होता है, लेकिन जब अप्रधान होगा तो वहाँ बहुव्रीहि समास होता है। अगला है कि समास के दोनों शब्दों को समान अधिकार होने पर कर्मधारय समास वहाँ पे माना जाता है, तो ये आपका तत्पुरुष। अगला है विशेषण और विशेष के योग से कौन सा समास बनता है? तो यहाँ पे कर्मधारय होता है। जब प्रथम शब्द संख्यावाची और दूसरा शब्द संज्ञा हो तो वहाँ पे कौन सा समास होता है, इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे होता है आपका द्विगु समास। इसमें पूछ रहा है सही सामासिक पद क्या है, तो यहाँ पे दिवा दिवारात्रि जो है आपका सामासिक पद सही होगा। और निम्नलिखित शब्दों में द्वंद्व समास किस शब्दों में है? तो पाप पुण्य, माता पिता, भाई बहन, ये सभी आपके द्वंद्व समास में आते हैं। अव्ययी भाव समास का उदाहरण इनमें से कौन सा है? तो अव्ययी में परोक्ष होता है। निम्नलिखित में से एक शब्द में द्विगु समास है, उस शब्द का चयन कीजिए। तो सप्ताह में आपका द्विगु समास यानी संख्यावाची। अगला कौन सा शब्द बहुव्रीहि समास का सही उदाहरण है? तो पंचानन में आपका बहुव्रीहि समास होता है। इनमें से द्वंद्व समास का उदाहरण कौन सा है? तो द्वंद्व समास में आप लोग देखिए रुपया पैसा को आप लोग द्विगु में मत काउंट कीजिएगा, ये आपका द्वंद्व में आता है, ठीक है। अगला, हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, लंका सगरी जल गई गए निशाचर भाग। यहाँ पे कौन सा अलंकार होगा? तो यहाँ पे अतिशयोक्ति यानी किसी बात को बढ़ा चढ़ा कर बोलना। अगला है मोह सम कौन कुटिल खल कामी, ये आपका कैसा अलंकार है? यहाँ पे आपका उत्प्रेक्षा, यहाँ पे अब अलंकार से रिलेटेड हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो वक्रोक्ति, सॉरी, तो यहाँ पे जो है आपका वक्रोक्ति जो दिया है बी ऑप्शन, ठीक है। सो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। रहीमन जो गति दीप की कुल कपूत गति सोए, बाजे बारे उजियारे लगे बढ़े अंधेरे हो। यहाँ पे कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पे आपका श्लेष अलंकार हो जाएगा, यानी संदेशन मधुवन कूप भरे। यहाँ पे अलंकार की बात करें तो यहाँ पे कौन सा अलंकार होगा? यहाँ पे आपका अतिशयोक्ति सही उत्तर होगा। अगला देखिए, रहीमन पानी राखे बिन पानी सब सुन, पानी गए न उबरे मोती मानस चुन। यहाँ पे कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पे आ, आपका श्लेष अलंकार होगा। अगला है, पूछा जाता है कि दिवसा दिवसावसान का समय, मेघमय आसमान से उतर रही वह संध्या सुंदरी परी सी धीरे धीरे। यहाँ पे आपका कौन सा अलंकार है? देखिए यहाँ पे उपमा अलंकार जो होगा ये सही उत्तर होगा। अगला है भरतई होय न राज मधु विधि हरिपद पाई, कबहू के काजी सिकरन वीर सिंधु बिनसाई। यहाँ पे आपसे पूछा है कौन सा अलंकार है, तो यहाँ पे दृष्टांत के अंतर्गत आता है। फिर अगला है कि माला फेरत युग गया फिरा न मन का फेर, कर का मन का डाल दे मन का मन का फेर। यहाँ पे आपका कौन सा अलंकार है? तो यमक है। तो इस तरीके से आपके अलंकार से रिलेटेड जो हाईलाइटेड क्वेश्चन थे वो मैंने इस वीडियो में डिस्कस कर लिए हैं। चलिए अब आते हैं अगले टॉपिक पे। तो अगला टॉपिक भी आपका इसी से रिलेटेड थोड़ा सा और बचा है, तो इसको भी डिस्कस करते हैं। सोहत ओढ़े पीठ पर श्याम सलोने गात, मनहु नील मणि सैल पर आतप प्रयोग प्रभात। यहाँ पे अगर पूछे तो उत्प्रेक्षा अलंकार आप लोग लगा सकते हैं, एकदम सही आंसर है।
और मुख बाल रवि सम लाल होकर ज्वाल सा बोधित हुआ, यहाँ पे आपका यहाँ भी उपमा अलंकार होगा, ये ऑप्शन होगा करेक्ट आंसर। तो चलिए अब आते हैं रस पे। तो अलंकार हो गया, समास हो गया, संधि हो गई, ठीक है। तो अब आते हैं रस। तो रस से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसके बारे में डिस्कस करते हैं। जैसे स्थायी भाव की संख्या पूछ लेगा आपसे एग्जाम में, तो आप लोग पढ़े हैं नौ होता है। काव्य में कितने रस माने जाते हैं, तो यहाँ पे देखो, चलिए यहाँ पे आप लोग को जल्दी से आंसर देना है, ठीक है। अपना भी आंसर आप लोग फटाफट से कमेंट कर दिएगा। काव्य में कितने रस होते हैं, तो यहाँ पे आपका होगा नौ। अगला है काव्य के आस्वादन से जो आनंद प्राप्त होता है उसे क्या कहते हैं, तो इसे कहते हैं रस। रस के कितने अंग होते हैं दोस्तों, तो रस के कितने अंग होते हैं, चार अंग होते हैं। अगला है करुण रस का स्थायी भाव क्या होता है, तो करुण रस का होता है शोक। श्रृंगार रस का क्या होता है, तो रति होता है। जुगुप्सा में कौन सा रस, जुगुप्सा का स्थायी भाव क्या होता है, तो यहाँ पे होता है आपका विभत्स। शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है, तो निर्वेद होता है। विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है, तो ये होता है आपके अद्भुत में। सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है, सर्वश्रेष्ठ रस दोस्तों श्रृंगार रस को माना जाता है। शांत रस की उत्पत्ति कब होती है, तो देखिए संसार से वैराग्य होने पर शांत रस की उत्पत्ति होती है। आज का लास्ट क्वेश्चन है, कवि बिहारी मुख्यतः किस रस के कवि हैं, किस रस के कवि माने जाते हैं, तो ये आपके श्रृंगार रस के कवि माने जाते हैं और साथ ही रीतिकालीन कवि हैं, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। तो दोस्तों इस तरह से आज हमारा जो टॉपिक था आपका रस, छंद, अलंकार, छंद शायद छूट गया आपका, फिलहाल मैंने रस, संधि, समास, अलंकार और जो आपके वर्णमाला से रिलेटेड जो भी सारे टॉपिक थे, जो हाईलाइटेड क्वेश्चन थे, जिनकी सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाने की संभावना रहती है, साथ ही मैंने आपके हिंदी साहित्य के भी क्वेश्चन लिए थे। आशा करते हैं आपको सारा टॉपिक अच्छे से रिवाइज हो गया होगा। वीडियो को जल्दी से लाइक करें, कमेंट करके बताएं वीडियो आपको कैसा लगा। इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारे ऐप पर, प्ले स्टोर पर जाइए, एम एस एजुकेशन सर्च कीजिए, इंस्टॉल कीजिए, वहाँ पे आपको ढेर सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।